नमस्कार दोस्तों, आज हम सिलाई मशीन की तीन ऐसे प्रॉब्लम के बारे में जानेंगे जो अक्सर हमारी सिलाई मशीन में होती रहती है। वो प्रॉब्लम क्यों होती है, उसे किस प्रकार ठीक किया जाए, इस वीडियो में पूरी जानकारी हम आपको देंगे। तो दोस्तों, पहली प्रॉब्लम ये देखिए, हमारे सिलाई मशीन के नीचे की धागा जो है वो गुच्छे देती है, दाने देती है। उसे ठीक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें ये देखिए, ये हमारा tension है। इस tension से ही जो है हमारे सिलाई मशीन की ये प्रॉब्लम होती है कि धागा हमारा पीछे दाने देता है। तो उसके लिए हमें tension को खोल के, पहले खोल के अलग कर देना, उसके बाद उसे अच्छे तरीके से सफ़ा कर देना है, जिससे वहाँ पे कोई कचरा या कुछ हो वो सफ़ा हो जाए। पता क्या होता है दोस्तों, कभी काल हमारे tension में जो है ना कचरा फंस जाता है, धागे के टुकड़े फंस जाते हैं, इस वजह से हमारे tension ढीला हो जाता है और हमारी सिलाई मशीन नीचे गुच्छा और जो है दाने देना शुरू कर देती है। तो सफ़ा करने के बाद दोस्तों फिर हमें tension को अच्छे तरीके से लगा देना है। tension लगाने के बाद दोस्तों फिर हमें धागा लगा के उसमें चेक करना होता है कि हमारे tension का जो धागा है वो टाइट तो नहीं आ रहा है। टाइट हो रहा है थोड़ा ढीला कर देंगे, ढीला आ रहा है तो हमें हल्का टाइट करके उसे सेट कर देना होता है। ठीक करने के बाद दोस्तों फिर हम आपको जो है चेक करके दिखाते हैं कि हमारा प्रॉब्लम ठीक हुआ कि नहीं हुआ। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी पहले वाली सिलाई और अब वाली सिलाई, अब वाली हमारी सिलाई एकदम परफेक्ट, एकदम बढ़िया है। पहले वाली सिलाई जैसे गुच्छे दाने जो भी थे वो समस्या हमारी दूर हो गई है। इस तरह दोस्तों आप भी अपने सिलाई मशीन की ये वाली समस्या आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों दूसरी जो प्रॉब्लम हमारी सिलाई मशीन में आती है वो हम अब आपको दिखाते हैं। जैसे दोस्तों पहले हमारे नीचे का धागा सही नहीं आ रहा था, उसी प्रकार ऊपर का धागा हमारा सेट नहीं है, दाने आ रहे हैं और देखो धागा कैसे लूज आ रहा है। उसके लिए दोस्तों पता क्या करना होता है, हमें अपने bobbinkesh यानी डिब्बी को बाहर निकालना होता है। डिब्बी को बाहर निकालने के बाद फिर आपको प्रॉब्लम हम बताते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। दोस्तों सबसे पहले तो जो हमारी डिब्बी होती है उसकी पत्ती जो है वो ढीली हो जाती है, उसे हल्का सा हमें टाइट कर देना होता है। या फिर दोस्तों कभी काल क्या होता है कि हमारी डिब्बी यानी bobbinkesh में कचरा जैसे धागे का टुकड़ा वगैरह फंस जाता है, इससे हमारा जो है पत्ती लूज हो जाता है और धागा हमारा लूज होके आता है, इससे हमारा धागा जो है ऊपर आने लग जाता है। तो हल्का सा टाइट करने के बाद में फिर दोस्तों फिर हमें अपने bobbinkesh में बोबिन को लगा के फिर चेक करते कि हमारी सिलाई सही है या नहीं है। दोस्तों ये सब करने के बावजूद भी अगर हमारा सिलाई सेट नहीं आ रहा है तो हमें फिर bobbinkesh को चेंज कर देना चाहिए। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर देना, चैनल पे दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर देना, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों अब चेक करते हैं कि जो है हमारी problem सही हुआ या नहीं। लेकिन दोस्तों हमारा problem सही हो गया क्योंकि हमारे सिलाई मशीन के bobbinkesh में धागा फंसा होने की वजह से इस तरह की problem आ रही थी। तो तीसरी जो problem है दोस्तों वो अब दिखाते हैं हम आपको। उसमें क्या होता है दोस्तों, हमारी सिलाई मशीन टाप मारती है, देखिए टाप मारती है यानी धागा छोड़ छोड़ के चलती है, कोई कोई इसे कहते हैं टप्पा मारती है। ये देखो धागा छोड़ छोड़ के चल रही है। उसके लिए दोस्तों ये problem हमारे निडल से हो सकती है। तो हमें सबसे पहले निडल खोल के देख लेना है कि जो है हम कहीं निडल सही लगाए थे नहीं। क्या होता है दोस्तों कभी काल निडल हम गलत साइड से लगा देते हैं, जैसे चिपटा वाला हिस्सा उधर होना चाहिए, लाइनिंग वाला हिस्सा इधर होना चाहिए, तो हम लाइनिंग वाला हिस्सा उधर कर देते हैं, चिपटा वाला हिस्सा इधर कर देते हैं। तो उसके बाद उसके लिए दोस्तों हमें निडल को दोबारा से लगा के प्रॉपर अच्छे तरीके से उसको लगाने के बाद फिर चेक कर लेना है कि हमारा निडल सही लगा है या नहीं। अगर दोस्तों निडल सही लग गया हो तो उसके बाद में फिर हमें सिलाई करके फिर चेक करना है कि हमारा जो है ये टाप मारने वाली यानी धागा छोड़ छोड़ के चलने वाली समस्या ठीक हुई है या नहीं। तो ये देखो दोस्तों, जो पहले हमारी मशीन टाप मार रही थी, धागा छोड़ छोड़ के चल रही थी, वो समस्या अब एकदम सही हो चुका है। ये देखिए सिलाई कितनी बढ़िया है। तो इस तरह आप भी दोस्तों अपने सिलाई मशीन की ये तीनों परेशानी दूर कर सकते हैं। अगर दोस्तों इस वीडियो से आपको थोड़ी भी जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।